नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका टेक्नो डिफेंस अब्डेट पर तो दोस्तो डियाडीयो ने एमका फाइटर जैक के लिए कहिंत रहा कि जो सब सिस्टम होते हैं उनका जो प्रिक्यूर्मेंट है उसको शुरू कर दिया है और ये जो सिस्टम है ये डियाडीयो ले रही या EMKA fighter jet के PTO test के लिए क्योंकि दोस्तों अब जो DRDO है वो अब EMKA के power take off shaft जो test है उनको यहाँ पर conduct करेगी तो PTO अपने आप में एक काफ़े ज़दे critical component होता है क्योंकि ये aircraft को और साथ में जो उसका power plant है उनके बीच एक कड़ी के तोर पर काम करता है जो की दोनों को आपस में जोड़ता है तो दोस्तों ये जो system है जो की PTO इसे आप जो normal vehicles होते हैं उसमें भी आप देख सकते हैं जो normal tractor या फिर इस सब के अलावा जो truck वगरा हो गए तो उसमें भी जो PTO है उसका रोल आप सब को द CDR है उसे भी यहाँ पर complete कर लिया जाएगा और CDR के पूरा होते ही जो fighter jet है उसका लगबग 60% का जो काम है वो यहाँ पर done माना जाता है तो यह जो PTO होता है इसकी आप जो image है वो screen पर भी देख सकते हैं इससे पहले भारत ने तेजिस MK1 fighter jet के लिए भी जो खुद से PTO है उ prototype की तो वो 2024 में यहाँ पर roll out होगा और साथी साथ उसके लिए लगबग 15,000 करोड के जो fund है उनकी मांग यहाँ पर रखी गई है और 2028 तक लगबग जो 5 MK के prototype है उनको यहाँ पर plan किया गया है तो इस सब को देखते हुए जो MK की unit cost है उसका अंधाजा लगाया है कि वो लग 75 से लेकर के 80 million US dollar तक हो सकती है तो दोस्तों यहाँ से यह जो है यह SU-57 से महगा और साथ में F-35 और साथ में जो राफेल fighter jet है उनके बराबर होगा तो overall कहा जाए तो MK की जो program cost है वो 5 billion US dollar को बड़ी असन से cross कर जाएगी जो की एक aircraft carrier की cost के बराबर या फिर उससे जादा होता है और MK हमारे लिए और ज्यादा क्यों important हो जाता है इसका सबसे बड़ा कारण है चाहिना क्योंकि उनके पास अभी से ही लगबख 1500 J20 मौजूद है और आने वाले समय में उनकी यह जो संक्या है यह और ज्यादा यहाँ पर बढ़ेगी तो ऐसे में भारत के लिए जो MK fighter jet है और ज्यादा important हो जाता है क्योंकि भले ही जो J20 है वो truly 5th generation का fighter jet ना हो लेकिन वो 4.5 generation fighter jet से यहाँ पर आप कह सकते हैं आगे है specifications के हिसाब से तो यहाँ पर भारत को हर मौर्चे के ओपर जो MK है उसकी आने वाले समय में काफे ज्यादा जरूरत पड़ेगी और इस सब के अला प्राइच को ही रखेगा तो वहाँ पर कयास यह भी लगाए जा रहे हैं कि उनकी जगा पर जो MK है वो भी यहाँ पर ले जा सकते हैं और इसके लावा एक और चोटी सी update है हाला कि दोस्तों इसके ओपर एक पूरा article चपा है आप चाहिए तो उसे जाकर के रिड़ कर सकते है मैं description में उसका link दे दूँगा तो दोस्तों यहाँ पर जो भारत का सफदेशी engine है उसको ले करके यहाँ पर cover किया गया है कि उसको जल से जल तयार करतने के लिए जो कारवाई के आदेश हैं वे यहाँ पर दे जा चुके हैं इससे पहले भी जो DRU है वे काफ़ जादा सक time line क को आगे रख चुके हैं जिसमें वे दो से ले करके तीन साल के अंदर लगबग तीन जेट engine को तयार कर लेंगे और इसी के साथ बाकी जो साथ साल होंगे उसमें वे इस project को complete करना चाहते हैं यानि कि साथ साल के अंदर वे इस deal को करने से ले करके इस engine की जो testing वगएरा है उस सब को यहां पर complete करना चाहते हैं और इन सालों में लगबग साथ जो ground test बैऍड है उनको यहां पर बनाए जाएगा और साथ जो flying test बैड है उनको यहां पर बनाए जाएगा तो टोटल 7 साल के अंदर भारत 14 jet engine को यहां पर testing के लिए बनाएगा और यहाँ पर भारत को चार से लेकर के पांच बिलियन युएस डोलर कर्च करने पड़ सकते हैं डिपेंड करता है कि हम किस के साथ इस इंजन को बनाएंगे और इस सब के अलावा भी एक और यहाँ पर अपडेट सामने निकल करके आई थी जिसमें जो DID और साथ में GTRE है इन्होंने जो कावेरी इंजन है उसके आफटर बर्नर सेक्शन के ओपर जो काम है वो शुरू कर दिया है यानि कि हम खुद से भी जो कावेरी का आफटर बर्नर सेक्शन है उसको बना रहे हैं और इसी के साथ यह जो इंजन है यह राफेल के इंजन के बराबर यानि की लगबख 75 से लेकर के 78 किलो न्यूटन थरस्ट को जनरेट करने में शक्षम होगा और इसका एक dry variant भी हम तयार कर रहे हैं जिसको लगबग 52 kN thrust को जनरेट करते हैं लाइक बनाया जाएगा तो दोस्तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे लगी है अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं ताकि आपको ऐसे ही वीडियो में इतना ही मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई ज झाल झाल